Hello, welcome to Adda247। तो कैसे हैं बच्चों आप लोग? मैं आ चुकी हूं आपके सामने आपकी होस्ट एंड दोस्त अश्मिता, computer की एकदम बेहतरीन सी सीरीज लेकर। तो बच्चों अब आप घबराने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि computer की एक शॉर्ट जो है तो है ना 5 से 10 मिनट की एक वीडियो मैं आपके सामने लेकर आ रही हूँ, आ चुकी हूँ। तो आप इसको देखिए आराम से, तो आपका रिवीजन भी हो जाएगा, ठीक है। अगर आपके पास टाइम नहीं है बड़ी-बड़ी वीडियोस देखने का, तो आप इन वीडियो को देख के अपना जो है टाइम को सेव कर सकते हो और computer को जल्दी से जल्दी पढ़ सकते हो। तो बच्चों जैसे कि मैंने आपके 3 से 4 टॉपिक करा चुकी हूँ, तो आप मेरे चैनल पे जाके देख लीजिएगा प्लेलिस्ट में। आज मैं आ चुकी हूँ आपको एक नए टॉपिक के साथ, Input And Output. ठीक है बच्चों, इनपुट आउटपुट क्या होता है? ये एक डिवाइसेस होती हैं जिससे इनपुट क्या करते हैं, इनपुट आप देते हो, ठीक है, इनपुट आप देते हो और आउटपुट में क्या होता है वो आपको देते हैं। क्या मैम समझ में नहीं आ रहा? चलिए अब आप, हम आपको बताते हैं एग्जाम्पल के फॉर्म में। देखो बच्चों आज का टॉपिक है Input And Output. देखिए बच्चों इनपुट आउटपुट डिवाइस क्या होती है, ये आपका कुछ पीस ऑफ हार्डवेयर की होती हैं जिससे क्या करते हैं आउटपुट मिलता है और डेटा प्रोसेस होता है, ठीक है। ये रिसीव करता है input as a form of data, फिर प्रोसेस होते हैं, पूरा सिस्टम प्रोसेस होता है, उसके बाद आपका आउटपुट मिल जाता है, ठीक है, as a form of information. और फिर चीज़ें वहाँ पे स्टोर भी हो जाती हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल में देखो, जैसा कि मेरे पास है ये कीबोर्ड, ठीक है बच्चों। अब मैं कोई भी इसमें फंक्शन कर रही हूँ, जैसे मैं कैलकुलेशन का कोई भी इसमें दे रही हूँ, ठीक है, कोई भी मैं कैलकुलेशन इसमें कर रही हूँ, तो मैं किसमें दे रही हूँ, कीबोर्ड को क्या कर रही हूँ, एज अ इनपुट मैं इसको कीबोर्ड में दे रही हूँ। अब यहाँ पे कैलकुलेशन होगी, जितना भी computer के अंदर प्रोसेस होगा, तो आप, आपको कैसे वो दिखेगा, कैसे आप उसको देखोगे, ठीक है, तो मॉनिटर की फॉर्म में आप उसको देखोगे एज अ आउटपुट की फॉर्म में, ठीक है। सिमिलरली जब आउटपुट की बात करेगी तो आप क्या करोगे बच्चों, मॉनिटर है ये, तो मॉनिटर में आप क्या करोगे एज अ इनपुट, आपने कोई भी एक आपका जैसे एडमिट कार्ड आया, ठीक है, तो एडमिट कार्ड आपका क्या आया, मॉनिटर पे आया, कोई साइट से आपने अपना एडमिट कार्ड ओपन किया तो मॉनिटर पे तो आपका विजिबल हो रहा है। फिर उसके बाद जो प्रोसेस आपका मिला, ठीक है, जो आपने प्रोसेस दिया, तो प्रिंटर क्या कर रहा है बच्चों, प्रिंटर क्या कर रहा है बच्चों, तो प्रिंटर आपका क्या कर रहा है, एज अ आउटपुट आपका वो चीज़ प्रिंट करके दे रहा है। तो आपके हाथ में क्या आ रहा है, एक पेपर आ गया जो आपने एडमिट कार्ड इधर दिया था इनपुट में, आपने मॉनिटर को दिया था, तो सेम आपको क्या आ गया बच्चों, आउटपुट के फॉर्म में आपको वो मिल चुका, ठीक है। तो बच्चों यही होता है आपका इनपुट आउटपुट का प्रोसेस, ठीक है। एक बात देख लेते हैं कि इनपुट डिवाइस क्या होती है। अब आप ये देखते हैं, ठीक है, इनपुट डिवाइसेस क्या होती है बच्चों। देखो इनपुट डिवाइसेस बच्चों क्या होती है, जो सिग्नल को सेंड करता है computer में और परफॉर्म करता है टास्क। जैसे कि मैंने आपको पहले भी बता चुकी हूँ कि बच्चों ये मेरा इनपुट है, तो यूजर ने क्या किया बच्चों, यहाँ पे क्या किया, इनपुट दिया, ठीक है। अगर मैं कीबोर्ड की फॉर्म में बात करूँ तो कीबोर्ड से मैंने क्या किया, इनपुट दिया, मैंने टू प्लस टू कर दिया, जैसे फॉर एग्जाम्पल मैंने कैलकुलेशन के फॉर्म में आपको ये दिया, तो ये मैंने किससे डाला बच्चों, किससे लिखा ये मैंने? कीबोर्ड से तो लिखा। कीबोर्ड एज अ यूजर के फॉर्म में मैंने क्या किया, कीबोर्ड उसको दिया। फिर बाद में क्या होगा बच्चों, वहाँ पे सीपीयू में प्रोसेस होता है, फिर एज अ आउटपुट के फॉर्म में आपको क्या मिल जाती है, चीज़ें मिल जाती है, जैसे मॉनिटर को आपको, मॉनिटर ने आपको दी। इसी तरीके से ये मैंने आपको पहले बताया था। तो इसी तरीके से बच्चों इनपुट आप क्या करते हो, एक सिग्नल देते हैं computer को, ठीक है, यूजर सिग्नल देता है computer को, जो रिसीव करता है एंड एंड ऑफ यू सीपीयू। उसके बाद बच्चों क्या करता है, वर्क करता है आपका आउटपुट डिवाइस। तो इनपुट की बात करते हैं, ये पूरा आपका होता है पूरा प्रोसेस। अब इनपुट की बात करते हैं बच्चों, तो इनपुट डिवाइसेस हमारी क्या क्या होती हैं, जैसे आपकी कीबोर्ड हुई, हम्म कीबोर्ड हुई ना, तो बच्चों अभी आपको मुझे कमेंट सेक्शन में ये लिख के बताना है कि कीबोर्ड में कितनी कीज होती हैं, ठीक है बच्चों। तो कीबोर्ड हमारा बच्चों क्या हो गया, इनपुट डिवाइस हो गया। इसी तरीके से स्कैनर के अगर बच्चों हमको क्या करना होता है, जैसे कि हमारा कोई भी एग्जाम है फॉर एग्जाम्पल, ठीक है, और हमको क्या करना पड़ता है, कोई हमारा एग्जाम है और हमको अपने फोटोज और सिग्नेचर को क्या करना पड़ता है, है ना, अपलोड करना पड़ता है ना अपने फॉर्म में। तो क्या करते हो बच्चों, तो पहले आप उसको क्या करते हो, स्कैन में करते हो। अब तो आपके पास इतने अच्छे अच्छे मोबाइल आ गए हैं, तो आपके, आपके मोबाइल में ही स्कैनर लगा हुआ है, तो आप वहीं से स्कैन करके सकते हो, साइज भी छोटा कर सकते हो, ये सब चीज़ करके आप अपना अपलोड कर सकते हो फोटोज़ को, ठीक है। ट्रैक बॉल्स बच्चों, बच्चों क्या होती है, ट्रैक बॉल आपका एक माउस की तरह ही होती है, जो माउस की तरह ही वर्क करती है, ठीक है। इसमें एक ट्रैक बॉल लगी होती है। एम आई सी आर क्या होती है बच्चों, एम आई सी आर क्या होता है, जैसे कि आप बैंकिंग में चेक वगैरह देखते हो, नीचे से स-, लिखा हुआ हुआ आता है, तो जैसे ये आपकी जो मशीन होती है, जब वो चेक इसमें डालते हो बैंक में जाके, बैंक में जाके वो चेक आप इसमें अपडेट करते हो, तो वो मशीन ना, जो मशीन होती है वो चेक का उसी कोड को समझती है, ठीक है, तो उसी को बोलते हैं हम एम आई सी आर। नेक्स्ट आता है बच्चों आपका टच, टच पैड, जो आपके लैपटॉप में आपका टच पैड है वो भी क्या है, आपकी एक इनपुट डिवाइस है, ठीक है। टूल पैनल हो गया आपका, ठीक है। ट्रैक जॉयस्टिक हो गई बच्चों, जॉयस्टिक का देखो यहाँ पे इतने सारे बटन्स होते हैं, है ना, ये सब चीज़ें आपकी क्या है, इनपुट की है, ये सब चीज़ें आपकी जॉयस्टिक एंटरटेनमेंट के पर्पज से ही यूज़ होती है, ठीक है। अब आते हैं आपका बारकोड रीडर, है ना। जब भी आप शॉपिंग वॉपिंग करने जाते हो, आपने देखा होगा कि आप शॉपिंग वगैरह करने जाते हो तो आप कोई भी ऐसे आपने लिया, कोई भी टी शर्ट ली, ठीक है, तो उसमें एक कोड लगा होता है, तो वो मशीन से क्या करता है, पहले उसको बारकोड को स्कैन करता है, उसके बाद उसकी रेट जो है डिस्प्ले पे लिखी आ जाती है, फिर आपको पता चलता है कि ये हाँ 800 की है, 900 की है, कि 200 की है, जो भी चीज़ आपको पता चल जाता है, तो वो होता है आपका बारकोड, ठीक है। अब आता है माउस। बच्चों माउस भी क्या होता है, एक इनपुट होता है, इनपुट डिवाइस होती है जो सिग्नल देती है, है ना, सिग्नल देती है कि नहीं देती है। अब होती है ओ सी आर, क्या होती है बच्चों, ओ सी आर जैसे होता है कि जैसे कि आपकी कोई भी कॉपी है, ठीक है, जितने भी आपने लिखा है computer is a is a electronic device, ये सब चीज़ें आपने लिखी है जैसे कि, ठीक है, तो इस तरीके से ये कॉपी में लिखी है ये सब चीज़ें। तो बच्चों ओ आर सी चीज़ जो होती है कि वो क्या करती है कि पूरे एक एक कैरेक्टर को क्या करती है बच्चों, स्कैन करती है, ठीक है, एक एक कैरेक्टर को स्कैन करती है, तो उसको बोलते हैं ओ सी आर, ठीक है। इसी तरीके से ओ एम आर शीट भी होती है। आपने देखा होगा कि ऑफलाइन एग्जाम आप देते हो ठीक है, ऑफलाइन एग्जाम देते हो तो उसमें ओ एम आर शीट आती है, जैसे ए बी सी डी चार चीज़ें आती हैं, चार ऑप्शन आते हैं, तो आपके यहाँ पे सर्कल बने होते हैं। फिर आपका जैसे ए का आंसर आपका जैसे वन लगाया तो आप वन वाले ए वाले को ही क्लिक कर देते हो, पूरी तरीके से कर देते हो। तो एक मशीन होती है जो पूरी शीट को और जो ओरिजिनल शीट से कंपेयर करके आपका क्या करती है, स्कोर को फाइंड आउट करती है। तो ये चीज़ बच्चों क्या होती है, ओ एम आर शीट होती है, वो भी एक इनपुट डिवाइस ही होती है। इतना क्लियर हो गया बच्चों आपको कि इनपुट डिवाइस क्या होती है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं आउटपुट डिवाइस। बच्चों आउटपुट डिवाइस क्या होती है, आउटपुट डिवाइस बच्चों जो क्या करती है कि आपको रिजल्ट देती है, ठीक है। जो आपका इनपुट आकर मिला है computer को, तो आउटपुट क्या होता है, आपको एक रिजल्ट देता है, ठीक है। तो आउटपुट डिवाइस आपकी क्या होती है, वो बहुत सारी चीज़ें होती हैं, जैसे इमेज हो गई, ग्राफिक, ऑडियो, वीडियो, ये सब चीज़ें होती हैं। ये चीज़ आपको कहाँ से मिलती हैं, ये चीज़ आपको प्रोवाइड होती है, तो इन सब डिवाइसेस को क्या बोलते हैं, आउटपुट बोलते हैं, ठीक है बच्चों। तो देखो आउटपुट डिवाइस जैसे आपका मॉनिटर हो गया। अब मैंने आपको अभी बताया थोड़ी देर पहले, जैसे कीबोर्ड से अगर आपने कोई भी इनपुट दिया है, ठीक है, तो एज आपको विजिबल क्या हो रहा है, आउटपुट में आपको विजिबल हो रहा है ना, कैलकुलेशन अगर हो रही है हमारे कीबोर्ड से बच्चों, तो विजिबल आपको क्या चीज़ हो रही है, है ना, मॉनिटर से तो विजिबल करोगे उस चीज़ को, तो वही चीज़ होती है आपके आउटपुट डिवाइस जो आपको दिख रही है। अब प्रिंटर की बात करते हैं बच्चों, जैसे कि मैंने आपको इसका भी एग्जाम्पल दिया था आउटपुट की फॉर्म में कि अगर आप क्या कर रहे हो, प्रिंट आउट निकलवाने जा रहे हो, आपका कोई भी एग्जाम है या कुछ भी आपका अगर एडमिट कार्ड आया है तो आप क्या करते हो, मॉनिटर साइट से तो आपने डाउनलोड कर लिया, तो आपको विजिबल किस पे हो रहा है, मॉनिटर पे। फिर आपको क्या करोगे, वो आपको पास आएगा कैसे वो एडमिट कार्ड, तो आपको वो पेपर प्रिंट कराना पड़ेगा ना। जब आपका प्रिंट हो गया आपके हाथ में आ जाएगा तो आउटपुट के फॉर्म में आपको दिख जाएगा। तो यही चीज़ होती है आपकी आउटपुट डिवाइसेस, ठीक है। अब आती है computer जीपीएस, है ना, हेडफोन्स हो गए, आप गाने सुनते हो, ठीक है, वीडियो कार्ड हो गए, स्पीकर हो गए, ये भी आप गाने सुनते हो। प्रोजेक्टर, प्रोजेक्टर की बात करो बच्चों, प्रोजेक्टर एक वो, ये भी एक आउटपुट डिवाइस होती है प्रोजेक्टर। जैसे कि आपने देखा होगा कि बहुत बड़ी बड़ी जगहों पे जैसे बहुत सारे बच्चे होते हैं, फॉर एग्जांपल हॉस्ट कॉलेज की बात करते हैं, वहाँ पे हॉस्टल होता है, तो बहुत बहुत सारे लाखों में बच्चे होते हैं जिसको हम एक साथ थिएटर में बैठा के मूवी नहीं दिखा सकते। अगर हमें मूवी दिखानी है उन बच्चों को तो कुछ प्रोग्राम्स होते हैं, एनुअल फंक्शंस होते हैं, तो बच्चों को क्या करते हैं, हम बच्चे वीडियोस बना के लाते हैं या टीचर्स उनको वीडियोस दिखाते हैं या पूरा मैनेजमेंट उनको वीडियो दिखाता है। तो बच्चों क्या करते हैं, एक साथ थिएटर में बैठा के उनको सब चीज़ नहीं दिखा सकते। तो उस केस में क्या होता है, ऑडिटोरियम में बच्चों बैठाल के सब बच्चों को हम एक साथ मूवी दिखा सकते हैं, ठीक है। तो प्रोजेक्टर की फॉर्म से वो स्क्रीन पर बहुत बड़ा बड़ा स्क्रीन पे दिखता है। तो इसी तरीके से सारे जितने भी लाखों में बच्चे होते हैं वो सब लोग एक साथ ही उस वीडियो को एक बार में देख लेते हैं, विजिबल हो जाती है वो सबको, तो उसको बोलते हैं प्रोजेक्टर। एक बच्चों और होती है प्लोटर। प्लोटर की बात और करते हैं। प्लोटर भी आपकी क्या होती है बच्चों, आउटपुट डिवाइस होती है, ठीक है। जैसे आपने देखा होगा कि आप बड़े बड़े मैप्स निकलवाते हो ना, जैसे आपका वर्ल्ड का मैप हो गया, इंडिया का मैप हो गया, या कभी कभी आपने देखा होगा कि आप नया घर लेते हो, नया घर का आप क्या वो करते हो, पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर बनवाते हो कि हाँ ये रूम इतना है, ये रूम यहाँ होगा, ये रूम यहाँ होगा, बाथरूम यहाँ होगा, सीढ़ियाँ यहाँ होंगी, यहाँ से अप वाला एरिया होगा। तो ये सब चीज़ें बच्चों आपको जो प्रिंट की फॉर्म में मिलती हैं वो कैसे निकलती है, वो प्रिंटर से तो नहीं निकल सकती, प्रिंटर तो सिर्फ ए फोर साइज का पेपर को ही प्रिंट करता है, है ना।
तो वो बड़ी बड़ी चीज़ें जो होती हैं वो प्रिंट होती हैं, जिसमें डायग्राम भी बने होते हैं, ठीक है, पूरी चीज़ बनी होती है, वो चीज़ बच्चों आपके प्लोटर में ही निकालता है। प्लोटर उसको क्या करता है, प्लोटर ही उसको प्रिंट करके देता है, ठीक है। तो ये हो जाती है आपकी आउटपुट डिवाइसेस। तो बच्चों इतना क्लियर हो गया आपको कि क्या इनपुट डिवाइसेस हैं, क्या आउटपुट डिवाइसेस हैं। तो एक झलक हम उसकी डिफरेंस में भी देख लेते हैं, तो चलिए आके देखते हैं। अब देखिए बच्चों इनपुट डिवाइस क्या होती है, आउटपुट डिवाइस क्या होती है। देखिए एक बार, इनपुट डिवाइस क्या होती है, एक्सेप्ट करती है डेटा फ्रॉम यूजर। मैंने आपको बताया ना, यूजर दे रहा है डेटा किसको, इनपुट डिवाइस को। और इसी तरीके से आउटपुट की बात हुई तो ये क्या करती है, रिफ्लेक्ट कर रही है यूजर डेटा टू यूजर से, ठीक है। यूजर से लेती है, प्रोसेस करती है, फिर एज ए आउटपुट आपको शो हो जाने लगता है ना, आउटपुट के फॉर्म में आपको शो होता है। तो वही चीज़ इसमें बताइए। नेक्स्ट होती है डायरेक्टली कमांड बाय यूजर से कमांड मिलती है, इसमें कमांडेड बाय द प्रोसीजर। अब तीन स्टेप आए ना, इनपुट, प्रोसीजर और फिर यहाँ आउटपुट। तो ये इसको दे रहा है, ये इसको दे रहा है, तो इतना प्रोसेस इसका हुआ, इसका इतना प्रोसेस इसका हुआ, ठीक है। आप कन्वर्ट करता है यूजर फ्रेंडली इंस्ट्रक्शन आपको मशीन, अ, से मिलते हैं, ठीक है। लेकिन इसमें क्या होता है, ये machine instruction to the user को दिखते हैं, ठीक है, ये मशीन से यूजर को दिखते हैं, ठीक है। ये नेक्स्ट आता है कि it takes data from the user and send it to the processor and execute. Same वही बात हो रही है जो मैंने अभी यहाँ से बताई, इनपुट जाता है प्रोसेसर में, फिर ये एग्जीक्यूट करता है, फिर ये प्रोसेसर <clears throat> डेटा को ले लेता है प्रोसेसर से और send back to the user, फिर यूजर को दोबारा से सेंड कर देता है, दिखा देता है जो उसने इनपुट डाला उसको आउटपुट के फॉर्म में उसको विजिबल कर देता है, ठीक है। अब ये हेल्प करता है computer is accepting the data. Computer जो होता है ना, इनपुट डिवाइस जो एक्सेप्ट करती है सारे डेटा को, लेकिन ये क्या करती है, ये डिस्प्ले द डेटा, ये आपको क्या करती है, डिस्प्ले आपको शो होती है, जैसे कि मॉनिटर में आपको डिस्प्ले हो रही है, ठीक है, प्रिंटर में आपको मिल रही है, प्लोटर में आपको मिल रही है, स्पीकर से आपको सुनने में मिल रही है, तो यही सब चीज़ें होती हैं बच्चों, ठीक है। अब होती है the design of input device are more complex. जो डिजाइन होती है इनपुट डिवाइस की बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स होती है, लेकिन आउटपुट की क्या होती है, लेस कॉम्प्लेक्स होती है। जैसे कि इनपुट डिवाइस क्या क्या, कीबोर्ड, इमेज स्कैनर, माइक्रोफोन, ठीक है, पॉइंटिंग डिवाइस जैसे आपका माउस हुआ है ना, ट्रैक बॉल हुई, जॉयस्टिक हो गया। अब इसी तरीके से आउटपुट की बात करेंगे, monitor, printer, plotter, projector, speaker, ये सब चीज़ें बच्चों आपकी क्या आ जाती हैं, <clears throat> आउटपुट डिवाइसेस में आ जाती हैं। तो बच्चों मैं आपके लिए बहुत अच्छा कंटेंट लेके आती हूँ, बहुत अच्छा ढूंढ के लाती हूँ, ठीक है। तो आप इस चीज़ की बिल्कुल बेफिक्र हो जाओ, बिल्कुल टेंशन फ्री हो गए, आराम से computer का पढ़ो। और ये सीरीज मैं जो आपके लिए चला रही हूँ 10 से 15 मिनट के लिए, तो आप उस इस, इस सीरीज को एंजॉय करो बस, ठीक है, और अच्छे से पढ़ो क्योंकि आपको अच्छा से अच्छा अपना देना है, ठीक है बच्चों। अगर आपको और अच्छी तरीके से पढ़ना है और अच्छा पढ़ना है तो बच्चों ये प्रतिज्ञा बैच जो आपका है 2.0 जो प्रतिज्ञा बैच है बच्चों, ये अभी लॉन्च हो गया है 22 जनवरी को। तो आप चिंता मत करिए, आपकी क्लासेस ज़्यादा नहीं छूटी हैं, सो डोंट वरी, आप इधर आ सकते हो, विजिट कर सकते हो, देख सकते हो, ठीक है। अभी बहुत ज़्यादा मैक्सिमम डिस्काउंट चल रहा है। तो बच्चों मेरा कोड लगाइए अस्मी एट्टी।
मेरा कोड लगा लीजिए अस्मी एटी। तो बच्चों अस्मी एटी जब कोड लगाएंगे ना तो आपको मैक्सिमम से मैक्सिमम डिस्काउंट मिलेगा। और एक बात और मेरी जान लीजिए, अगर आसमान में उड़ना है ना तो अस्मी एटी कोड आपको लगाना ही पड़ेगा, ठीक है। और अच्छा जगह आपको अच्छा स्कोर करना है तो ज़्यादा क्लासेस नहीं छूटी हैं बच्चों, तो आप बाईस जनवरी से स्टार्ट हुआ है नया बैच हमारा प्रतिज्ञा टू पॉइंट ओ, तो आप उसको देख सकते हैं, विजिट कर सकते हैं, सब कुछ आपको सारी चीज़ आपको यहीं पर मिलेंगी, तो आपको कहीं और जाने की ज़रूरत नहीं है। और computer के लिए भी आपको इधर उधर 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 जाने की कोई भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि मैं आपके लिए सबसे बेस्ट से बेस्ट कंटेंट लेके आती हूँ। इससे, इससे आपका सब कुछ, आपका एग्जाम अच्छे से क्लियर हो जाएगा और अच्छे स्कोर आप इसको कर लोगे। सो बच्चों ज़रा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, आप बस एंजॉय करिए मेरी सीरीज़ को और ये सारी फैसिलिटीज़ आपको मिलेंगी। तो बच्चों मिलते हैं अब अगली वीडियो में, बने रहिए मेरे साथ, खुश रहिए, स्वस्थ रहिए और बढ़िया। Thank you.